इसी बीच खबर आपको UP के Bahraich से बताते हैं, जहां पर आदमखोर भेड़िए की तलाश चल रही है। दिन हो या रात, लगातार गांव में आपको बता दें वन विभाग की टीम गांव के लोगों के साथ निकलती है ढूंढने के लिए, खोजने के लिए, और ये प्रयास किया जा रहा है जितने भी भेड़िए Bahraich और उसके आसपास के गांवों में भटक रहे हैं उनको पिंजरे में कैद करके उसके बाद आ, उस जगह छोड़ दिया जाए जहां पर इनकी सही जगह है। जैसे आपको बता दें, इससे पहले एक भेड़िए को गोरखपुर में छोड़ा गया है वहां के जंगलों में, लेकिन यहां पर आपको बता दें अभी भी इन नरभक्षी भेड़ियों का इंतजार है और पिंजरा तैयार है। देखिए, आपको बता दें गोरखपुर का जो चिड़ियाघर है वहां पर इससे पहले उस भेड़िए को छोड़ा गया था। ऐसे में जरूरी है इनको जल्द से जल्द पकड़ना। ये आदमखोर हो रहे हैं, नरभक्षी हो रहे हैं, इंसानों को अपना शिकार बनाते हैं।
तो ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, देखिए किस तरीके से आदमखोर भेड़िए की तलाश लगातार जारी है और दहशत जो है भेड़ियों की कम होने का नाम नहीं ले रही है।
ये जंगली जानवर, ये देखिए, ये देखिए जंगली, ये ये देखिए जंगली जानवर, ये देखिए जंगली जानवर,
आपको आपके टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, लग ये वो आदमखोर भेड़िया जिसने दहशत फैला रखी है और लगातार ये अपना शिकार नन्हे बच्चों को बना रहे हैं, निवाला बना रहे हैं।
ये देखिए, ये देखिए जंगली, ये ये देखिए जंगली जानवर, ये देखिए जंगली जानवर,
तो देखिए किस तरीके से
ये देखिए, ये देखिए जंगली, ये ये देखिए जंगली जानवर, ये देखिए जंगली जानवर, ये देखिए, ये।
ये तस्वीरें आपके सामने हैं। और आदमखोर भेड़ियों की दहशत जो है वो कम होने का नाम नहीं ले रही है और धीरे धीरे ये जो आदमखोर भेड़िए हैं वो अपना दायरा है शिकार करने का वो बढ़ाते जा रहे हैं। कई गांव इस दहशत में जीने को मजबूर हैं।
आदमखोर भेड़िया जिसे तलाश है अपने नए शिकार की, वो गांव में अपना नया शिकार ढूंढ रहा है, उसे तलाश है खाने की। कहते हैं कि जब आपके मुंह में इंसानी खून लग जाए तो आपको उसके अलावा कुछ और अच्छा नहीं लगता। Bahraich और sitapur के गांव और खेतों में भटक रहे इन भेड़ियों के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। अपनी माद में घाघरा नदी का पानी घुसने के बाद इन भेड़ियों ने गांवों की तरफ रुख किया। गांव में शिकार के बाद इनके मुंह में इंसानी खून लगा और अब ये भेड़िए आदमखोर हो चुके हैं। गांव में अब लोग रात भर जागते रहते हैं, खौफ से, दहशत से, डर से। डर ऐसा कि अगर जरा सी भी चूक हुई तो ये आदमखोर भेड़ियों का निवाला बन जाएंगे।
स्याह रात के सन्नाटे में पहरा देते ये लोग सिर्फ इसलिए जग रहे हैं कि कहीं इनका परिवार इनके अपने आदमखोर भेड़ियों के झुंड का निवाला न बन जाए। रात भर पहरा, दिन भर भेड़ियों की तलाश, कुछ ऐसी ही जिंदगी इस वक्त Bahraich और सीतापुर के लोगों की कट रही है। आदमखोर भेड़ियों को पकड़ने के हर प्रयास किए जा रहे हैं। पूरी सरकारी मशीनरी जंगलों का चप्पा चप्पा छान रही है, लेकिन अब तक सिर्फ चार आदमखोर भेड़ियों को पकड़ने में सफलता मिल पाई है।
मैं बहुत ही खतरनाक जगह पे पहुंचा हूं। ये छोटी सी नदी है, ये झील है। मैं उस झील के उस पार चलने की कोशिश करता हूं। आप देख सकते हैं कि हो सकता है गहरा भी हो सकता है, ये गहरा पानी हो सकता है। आप देख रहे हैं कि ये ये कित, कितने पानी में आखिर हम ये जा रहे हैं। ये काफ़ी गहराई है और आप देखिए कि इसी आ, आ, पानी को, इसी आ, झील को डाक करके ये बस्तियों में आता है।
अभी भी Bahraich के महसी क्षेत्र और घाघरा नदी से सटे हुए सीतापुर के इलाकों में लगभग दो नरभक्षी भेड़िए शिकार की तलाश में टहल रहे हैं। कॉम्बिंग की जा रही है, हाथी के उपलों को सुलगाया जा रहा है, जंगलों को छाना जा रहा है, ड्रोन के जरिए पैनी नजर रखी जा रही है। हाथों में टॉर्च और लाठी लिए लोग पहरा दे रहे हैं, लेकिन चालाक आदमखोर भेड़ियों ने पूरी मशीनरी को थका रखा है। इसी तलाश के बीच खबर मिलती है कि एक आदमखोर भेड़िया कुलैला गांव के आसपास देखा गया। फिर क्या था, पूरी मशीनरी, सब लोग दौड़ पड़े उस भेड़िए को पकड़ने के लिए, लेकिन इस बार भी खाली हाथ। हमेशा की तरह शिकार की तलाश में निकला भेड़िया सभी को चकमा देकर वहां से फरार हो गया।
देख सकते हैं किस तरह का सर्च ऑपरेशन चल रहा है। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये ग्रामीण हैं, शायद कोई खूंखार भेड़िया या कोई जयकाल या फॉक्स कुछ दिखा है। देखिए किस तरह से ग्रामीणों में कौतूहल का माहौल है। ग्रामीण किस तरह से सर्च कर रहे हैं, शायद इनको कुछ इनपुट्स मिला है। लगातार सबके हाथों में ये टार्च है और बोल रहे हैं कि पकड़ो पकड़ो, और देखिए लाठी भी लिए हैं। और इसी गाँव में आप देख लीजिए कि खुद ग्रामीण इस समय सक्रिय हैं।
भेड़िए की तलाश में वन विभाग ने हाथों में टॉर्च लेकर जंगलों में रात भर तलाशी की। गोले भी दागे गए, ताकि भेड़िया जंगलों की ओर से बाहर निकल जाए और टीम उसे धर दबोचे। लेकिन चालाक आदमखोर भेड़िया एक बार फिर से सबको चकमा देने में कामयाब रहा। Bahraich से सटे सीतापुर जिले में भी आदमखोर भेड़िया लोगों को अपना निवाला बना रहा है, जहां आदमखोर के हमले में एक महिला की मौत के बाद शासन प्रशासन जंगलों की खाक छानता दिखा। वन विभाग के अधिकारी भेड़ियों के पैर के निशान से उसका पीछा करने में जुट गए।
जो यहाँ पे पगमार्क्स और ये जो हमें पग चिन्ह मिले हैं जानवर के, जैसा कि बताया गया जानवर के थ्रू अटैक हुआ है, तो यहाँ पे पगमार्क्स का साइज है उसके जो प्रथम दृष्टया लग रहा है वो सीआर है, जो जब अपनी भाषा में बोलते हैं। बाकी एहतियात के तहत हमारी वन विभाग की टीम पूरे क्षेत्र में घूमती रहेगी, गश्त करती रहेगी, कॉम्बिंग करती रहेगी।
यानी कि सिर्फ Bahraich ही नहीं, आदमखोर भेड़ियों के आतंक से सीतापुर में रहने वाले लोगों की भी रातों की नींद हराम है। वन विभाग के लिए सबसे बड़ा चैलेंज ये कि इन आदमखोर भेड़ियों की तय संख्या सुनिश्चित नहीं है और भेड़िए चालाक हैं, वो हर बार किसी नए इलाके में हमला करते हैं। ऐसे में इन आदमखोरों के आतंक का अंत कर पाना फिलहाल शासन प्रशासन के लिए बहुत चुनौतीपूर्ण है। Bureau report, Republic Bharat.
और इसी बीच आपको बता दें, Bahraich में ड्रोन के जरिए भेड़ियों की तलाश चल रही है। वन विभाग की टीम जंगलों में जाकर सर्च ऑपरेशन चला रही है।
बिल्कुल, आपको बता दें खेतों में सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है क्योंकि ये माना जा रहा है कि ये भेड़िए खेतों में छिपे हो सकते हैं, क्योंकि चार भेड़ियों को अब तक पकड़ा जा चुका है, लेकिन जो बचे हुए भेड़िए हैं उनको पकड़ने की कवायद लगातार वन विभाग की टीम से की तरफ से चलाई जा रही है। प्लान तैयार किया जा रहा है, पिंजरे तैयार किए जा रहे हैं, जाल तैयार है और खेतों में अब सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। ड्रोन के जरिए नजर रखी जा रही है, भेड़ियों की तलाश की जा रही है, ड्रोन से खेतों में ढूंढा जा रहा है। और देखिए फुटप्रिंट्स जो हैं भेड़ियों के, उनके जरिए भेड़ियों तक पहुंचने की कोशिश भी की जा रही है। दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। देखिए उनतीस अगस्त की तस्वीर जब भेड़ियों को पकड़ा गया है, यानी कि अभी तक चार आदमखोरों को पकड़ा जा चुका है और बाकियों की तलाश जारी है।